अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel Smart Study Solutions. उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको मिलती रहे। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज हम स्टार्ट करेंगे CLASS TENTH के एक्सरसाइज वन पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसमें हमने इक्वेशन को सॉल्व करना है बाय completing square के मेथड से। क्वेश्चन नंबर थ्री है solve the following equations by completing square. सबसे पहले मैं आपको कुछ स्टेप्स बता देती हूँ कि इसको सॉल्व करने के लिए हमें कौन से स्टेप्स लेने होंगे। कुछ स्टेप्स हैं, उनके हेल्प से हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आज मैं आप लोगों को कुछ स्टेप्स बताऊंगी, उसके अलावा मैं पार्ट नंबर टू सॉल्व करूंगी और उसके अलावा पार्ट नंबर थ्री सॉल्व करूंगी। स्टेप्स बताऊंगी, पार्ट नंबर टू सॉल्व करूंगी and part number three solve करूंगी। स्टार्ट करते हैं। Steps to solve by completing square. सबसे पहले ये इक्वेशन दी होती है, जैसे ये स्टैंडर्ड फॉर्म है। सबसे पहले कोई भी इक्वेशन आपको दी होगी उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेकर आना है, यानी जैसे ये a x square plus b x plus c is equal to zero. उसके बाद फर्स्ट स्टेप जो हमने करना है उसमें करना है make coefficient of x square is equal to one, यानी ये जो एक्स स्क्वायर के साथ इधर ए वाली वैल्यू है, चाहे वो इक्वेशन में कोई भी हो, जैसे मिसाल के तौर पे वन भी हो सकती है, टू भी, फोर भी, थ्री भी, कुछ भी हो सकती है, तो उसको सबसे पहले वन करवाना है। तो उसको वन करवाने के लिए ज़रूरी है कि वो जो वैल्यू इधर आ रही हो उसके साथ उस वैल्यू के साथ हर टर्म को डिवाइड करवा दें ताकि वो वन हो जाए। यानी अगर इधर ए है तो डिवाइड करवा दें ए से सब टर्म्स को, ताकि ये एज वाली जगह जो है, ये ए जो है इधर वन हो जाए, यानी ए ए से डिवाइड होगा तो आंसर वन आ जाएगा। यानी इधर जो भी वैल्यू दी होगी एक्स स्क्वायर के साथ कोफिशिएंट जो भी होगा एक्स स्क्वायर का, फोर अगर कोफिशिएंट है एक्स स्क्वायर का, यानी इधर फोर एक्स स्क्वायर है, तो हम हर टर्म को फोर से डिवाइड करवा देंगे ताकि इसको वन बना सके। कोफिशिएंट को, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को वन बनाना है। Make coefficient of x square is equal to one, that is a is equal to one, यानी इधर ए की जगह पे वन हो जाए। सेकेंड स्टेप क्या होगा कि shift constant term that is c to the right side, यानी ये जो कांस्टेंट टर्म है जो इधर सी है उसको हमने राइट साइड पे ले जाना है, यानी जीरो की जगह पर। थर्ड स्टेप होगा हमारा multiply coefficient of x with one by two. क्या करना है, ये कोफिशिएंट ऑफ एक्स है, यानी कोफिशिएंट ऑफ एक्स इधर बी है, उसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई करवाना है, यानी one by two into coefficient of x. तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स की जगह पे क्या है, बी है, यानी one by two into b. अगर बी की जगह पे इधर कोई भी वैल्यू होगी, मिसाल के तौर पे इधर सिक्स एक्स है, तो ये जो बी की जगह पे सिक्स आ रहा है तो वो हम इधर लेंगे one by two into six.
तो इधर आ जाएगा सिक्स बाई टू, पे कटिंग कर देंगे। लेकिन अभी इधर हमारे पास बी बाई टू है क्योंकि हम अभी इक्वेशन ये वाली ले रहे हैं, तो इधर बी बाई टू आ गया। अब हम करेंगे क्या कि ये जो आंसर आएगा इसका स्क्वायर लेकर इक्वेशन जो बनी होगी उसके दोनों साइडों पर उसको ऐड करवा देंगे, यानी एड बी बाई टू का whole square on both sides. Fourth step होगा हमारा take square root on both sides. उसके बाद जब हम इस, इसको ऐड करवा देंगे कि दोनों साइडों पे एक फॉर्मूला, एक दोनों साइडों में से एक साइड पे एक फॉर्मूला बन जाएगा, होल स्क्वायर होगा वो, और उसके बाद उसका स्क्वायर रूट ले लेंगे ताकि स्क्वायर और स्क्वायर रूट जो है आप इसमें कैंसिल हो जाए और बस बाकी वैल्यू बच जाए। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन ताकि आपको इसकी ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाए इन चारों स्टेप्स की। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनमें फर्स्ट स्टेप नहीं करना पड़ता, यानी उसमें पहले ही एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है जो वो वन होता है, तो फिर उसमें हम सेकंड स्टेप से स्टार्ट कर लेते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट नंबर टू। ये हमें इक्वेशन दी हुई है a x square plus four x minus a is equal to zero. तो इसका फर्स्ट स्टेप क्या करना था हमने कि कोफिशिएंट से, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर से ईच टर्म को डिवाइड करवाना है। Divide each term by coefficient of x square that is a. अब ए के साथ यानी हमने फर्स्ट स्टेप करना है कि हम कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर को वन बनाना है, तो उसके लिए जरूरी है कि हम डिवाइड करेंगे कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर के साथ हर टर्म, यानी अभी इधर coefficient of x square a है तो तमाम टर्म्स को ए से डिवाइड करवा देंगे, यानी a x square plus four x minus a is equal to zero. इसको अब हम हर टर्म को डिवाइड करवा देंगे ए से। तो ये ए से डिवाइड हुआ, a x square divided by a plus four x divided by a minus a divided by a, और ये दूसरी साइड पे भी बेशक आप ऐसे ही लिख लें zero divided by a, zero क्योंकि उसमें ज़ीरो ही हो जाना है तो इसलिए मैंने वैसे ही ज़ीरो लिख दिया था, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कंफ्यूज हो जाते हैं, उनके लिए मैंने ये स्टेप कर दिया है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये देखें ए ए से कैंसिल, इधर बच गया एक्स स्क्वायर प्लस ऐसे ही आ गया, फोर एक्स ओवर ए में कोई कटिंग नहीं हो रही तो ये ऐसे ही आ गया, और ये ए और ये ए कट के वन आ गया तो माइनस वन आ गया is equal to zero divided by a zero आ गया। अब सेकंड स्टेप क्या था जी, सेकंड स्टेप क्या था, shift constant term, constant term को अब हमने राइट साइड पे लेके जाना है, तो देखते हैं अब हम इसको क्वेश्चन में, इधर कांस्टेंट टर्म है माइनस ए, सॉरी माइनस ए नहीं, ये है हमारी इक्वेशन। अभी कांस्टेंट टर्म है हमारी माइनस वन। अब माइनस वन को राइट साइड पर लेके जाना है, जैसे अभी ये है एक्स स्क्वायर ऐसे ही आ गया, four x over a x ही आ गया, तो ये माइनस वन उधर जाके प्लस वन हो गया। अब थर्ड स्टेप देखते हैं क्या था। थर्ड स्टेप था multiply coefficient of x with one by two. चलिए जी ये कर लेते हैं। बाद में जो कोफिशिएंट जो वन बाई टू से मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आएगा उसका स्क्वायर लेकर दोनों साइडों पर ऐड करवा देना है। देखते हैं थर्ड स्टेप। यहाँ पे अब आपका x का जो कोफिशिएंट आ रहा है वो है फोर ओवर ए। तो अब हम क्या करेंगे, फोर ओवर ए को वन बाई टू से मल्टीप्लाई करवा देंगे। Coefficient of x multiply coefficient of x by one by two. जैसे ये है one by two into four over a, यानी वन बाई टू को मल्टीप्लाई करवाना है एक्स के कोफिशिएंट के साथ, और एक्स का कोफिशिएंट इधर है फोर ओवर ए, तो वन बाई टू से इसको मल्टीप्लाई करवा दिया, तो ये क्या हो गया टू वन ज़ा, चलिए इधर एक और मैं स्टेप कर देती हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। वन फोर ज़ा फोर, और नीचे टू को ए से मल्टीप्लाई किया तो टू ए ये आ गया। अब नेक्स्ट स्टेप में इनकी कटिंग कर दी, टू वन ज़ा टू एंड टू टू ज़ा फोर, तो नीचे बच गया ए और ऊपर आ गया टू, टू ओवर ए। अब ये जो टू ओवर ए आया है इसको इसका स्क्वायर लेकर बोथ साइड्स पर इक्वेशन के ऐड करवा देना। ये है हमारी equation, x square plus four x over a ऐसे ही आ जाएगा, और फिर ऐड करवा देंगे ये टर्म, ये इधर ऐड करवा दी। फिर दूसरी साइड पे इक्वल टू वन है, इक्वल टू वन के साथ भी यही टर्म ऐड करवा दी। ये देखिए नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेंगे। ये जो है ये फॉर्मूला बन गया x plus two over a का होल स्क्वायर। आप इसको चेक कर सकते हैं कि ये x over x plus two over a का होल स्क्वायर है, आप इसको चेक कर सकते हैं। ये देखिए ये है, इसको ओपन करने का तरीका क्या है, ये a plus B का होल स्क्वायर है, तो यानी इधर आप करेंगे a का स्क्वायर, a है आपका x, x का स्क्वायर प्लस दरमियान में प्लस है तो प्लस टू ए बी, तो a की जगह भी आपके आ जाएगा x और b की जगह भी आपके आ जाएगा टू बाई ए।
two by a. Next क्या होता है, ये हो गया a square plus two a b plus b का स्क्वायर प्लस इधर आ जाएगा बी के स्क्वायर की जगह पे टू ओवर ए का square whole square, two over a का होल स्क्वायर। ये आपका फॉर्मूला बन गया। ये अब आप देख सकते हैं ये वाली टर्म जो है वो यही है जो हमें इधर दी हुई है। ये एक्स स्क्वायर है, ये एक्स स्क्वायर आ गया, ये वाली टर्म ये आ गई टू ओवर ए का होल स्क्वायर। ये जो मिड टर्म है ये देख सकते हैं आप, टू टू ज़ा फोर, फोर एक्स ओवर ए, ये आ गया। ये देखिए two into x into two over a, ये जब मल्टीप्लाई होगा आप इसमें तो two into x two x, और जब टू एक्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर एक्स और नीचे डिवाइडेड बाई ए, तो ये बन गया four x divided by a. तो इसको हम होल स्क्वायर में इस तरह लिख सकते हैं। ये आपका रफ वर्क है। ये मैंने थोड़ा सा इधर रफ वर्क कर दिया है ताकि आपको थोड़ी सी चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो जाएं, जो आपको कंफ्यूजन हो रही होगी। तो ये रफ वर्क हो गया। अब देखिए इसके बाद क्या करेंगे हम, ये तो बन गया होल स्क्वायर और राइट साइड पे इसको सिंप्लीफाई करते जाएंगे। वन प्लस टू का स्क्वायर फोर एंड ए का स्क्वायर ए स्क्वायर, ये इधर लिख दिया। अब देखें आगे, अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे। नेक्स्ट स्टेप मैंने आपको बताया था कि जो हमारा फोर्थ स्टेप होगा, जो कि लास्ट लास्ट स्टेप है, वो take square root on both sides. अब हमने थर्ड स्टेप तक कर लिया, फोर्थ स्टेप करेंगे, स्क्वायर रूट लेंगे बोथ साइड्स पर। तो ये स्टार्ट करते हैं, इसको स्क्वायर रूट ले लेते हैं। ये देखिए ये बनी थी हमारी क्वेश्चन। अब इसके बोथ साइड्स पे स्क्वायर रूट ले लिया, take square root on both sides, दोनों साइडों पर ये स्क्वायर रूट ले लिया, ये स्क्वायर रूट ले लिया। ये वाला स्क्वायर और ये वाला स्क्वायर रूट आप इसमें कैंसिल होकर ये बचेगा x plus two over a, और इस साइड पे आप डिनोमिनेटर सेम करवाएंगे ये, ताकि ये प्लस हो सके। इनको आपने आपस में प्लस करवाना है, तो प्लस करने के लिए आप डिनोमिनेटर सेम करवाएंगे, यानी इसके डिनोमिनेटर में ए स्क्वायर आ रहा है तो इसके भी करवाएंगे। तो जब नीचे ए स्क्वायर लिखेंगे तो ऊपर भी ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई करवाएंगे और ये आपका बन जाएगा a square over a square. फिर इनको आप प्लस करवाएंगे, जो लेफ्ट साइड पे है वो वैल्यू ऐसी चलती रहेगी साथ साथ, और ये आपकी ए स्क्वायर प्लस फोर ऐसे ही आ जाएगा और नीचे डिनोमिनेटर सेम है वो एक दफा ऐसे लिखा जाएगा ए स्क्वायर।
अब आप इसको लिख सकते हैं ऐसे, यानी ए स्क्वायर वाली जो टर्म है ये इस अंडर रूट से बाहर आ जाएगी, लेकिन ये वाला ए स्क्वायर कैंसिल नहीं हो सकता क्योंकि ये इसके इसके साथ फोर ऐड भी हो रहा है। तो ये ऐसे आपकी इक्वेशन बन जाएगी, x plus two over a is equal to plus minus, जब आप अंडर रूट ओपन करेंगे तो एक साइड पे आप प्लस माइनस लिखेंगे, प्लस माइनस ये वाली टर्म ऐसे आ जाएगी, ऊपर वाली टर्म अंडर रूट में, यानी a square plus four under root में, और ये जो ए स्क्वायर है ये अंडर रूट से बाहर आ गई और बच गई ए। अब इसको मजीद सिंप्लीफाई करेंगे, ये x को अकेला करना है इधर हमने, तो इसके साथ जो value plus two over a है इसको हम राइट साइड पे लेके जाएंगे तो साइन चेंज हो जाएगा और ये बन जाएगा माइनस टू ओवर ए। ये देखिए ये उधर जाके माइनस टू ओवर ए हो गया। इसके बाद अब इसको हम कंबाइन करके लिखेंगे, डिनोमिनेटर दोनों के सेम है तो कंबाइन करते वक्त इनको ऐसे कंबाइन कर देंगे, प्लस माइनस अंडर रूट के अंदर ए स्क्वायर प्लस फोर और ये माइनस टू ऐसे ही आ जाएगा और नीचे डिनोमिनेटर एक दफा लिखा जाएगा ए। तो अब x की वैल्यू आपकी ये आ गई और इसी को आप सोल्यूशन सेट में लिखेंगे, solution set is equal to plus minus a square plus four under root के अंदर और माइनस टू ऐसे ही होल डिवाइडेड बाई ए। ये आपका आंसर है। ये हो गया आपका एक्सरसाइज वन पॉइंट वन का question number three completing square के मेथड से सेकंड पार्ट मैंने सॉल्व किया है। अब मैं करने लगी हूँ थर्ड पार्ट। वही स्टेप्स हम दोहराएंगे इसमें, जैसे हमने सेकंड पार्ट में किया वैसे ही हम इसमें भी करेंगे। तो देखते हैं कैसे होगा। फर्स्ट ये क्वेश्चन गिवन है, ये क्वेश्चन है eleven x square minus thirty four x plus three is equal to zero. अब इसमें फर्स्ट स्टेप क्या करते हैं कि हमने कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर को वन करना है, तो उसके लिए जरूरी है कि जो भी कोफिशिएंट आ रहा है उसके साथ ईच टर्म को डिवाइड करवा दें। तो लिखेंगे divide each term by coefficient of x square जो कि है इलेवन। इलेवन से हर टर्म को डिवाइड करेंगे, यानी eleven x square by eleven minus thirty four by eleven plus three over eleven is equal to zero over eleven. ये बन गया आपकी यहाँ तक इक्वेशन। अब नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करेंगे, ये इलेवन को इलेवन से कट कर देंगे तो आंसर आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस ऐसे, ये कोई कटिंग नहीं हो रही इसमें, तो ये ऐसे ही आ जाएगा thirty four thirty four x over eleven. इसमें भी कोई कटिंग नहीं हो रही, ये आ जाएगा प्लस थ्री ओवर इलेवन और ये is equal to zero divided by eleven zero हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप क्या था कि हमने कांस्टेंट को राइट साइड पे लेके जाना है। सेकंड स्टेप था हमारा कांस्टेंट को राइट साइड पर लेके जाना है। तो कांस्टेंट को हम राइट साइड पे लेके जाएंगे, यानी कांस्टेंट आपका थ्री बाई फोर है, उसको राइट साइड पे लेके जाएंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, यानी ये वाली टर्म जो है x square minus thirty four x over eleven ये ऐसे ही आ जाएगा, इक्वल का साइन लिखेंगे और ये कांस्टेंट टर्म राइट साइड पे जाएगी और ये प्लस थ्री उधर जाके माइनस थ्री ओवर इलेवन हो जाएगी। प्लस थ्री ओवर इलेवन थी, माइनस थ्री ओवर इलेवन हो गई, माइनस थ्री ओवर इलेवन। अब क्या करना है, थर्ड स्टेप करना है। थर्ड स्टेप में हमने क्या किया था कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स को वन बाई टू से मल्टीप्लाई करवाना है, यानी multiply one by two by coefficient of x। तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या है, ये है minus thirty four over eleven. इसको मल्टीप्लाई करवाना है वन बाई टू से, यानी one by two into minus thirty four by eleven. इनको मल्टीप्लाई करवा देंगे, पहले यहाँ पे इनको मल्टीप्लाई करवा देते हैं, तो ये आ जाएगा वन को माइनस थर्टी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा माइनस थर्टी फोर, और नीचे टू को इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा टू इलेवन ज़ा ट्वेंटी टू। बाद में इसकी आप कटिंग कर लें, ये टू से दोनों की कटिंग हो जाती है। आप यहाँ पे डायरेक्ट भी कटिंग कर सकते हैं, जैसे मैंने पहले की हुई थी, लेकिन ये मैंने वैसे कर दिया एक एक्स्ट्रा स्टेप इसमें, यानी आप यूँ भी कर सकते हैं टू वन ज़ा टू एंड टू सेवनटीन ज़ा थर्टी फोर। बाद में वन को सेवनटीन से मल्टीप्लाई किया तो माइनस सेवनटीन आ गया, और ये टू तो खत्म हो गया था, इधर इलेवन बच गया। इसी तरह आप इधर भी कटिंग कर सकती हैं टू से, टू इलेवन ज़ा twenty two and two seventeen ज़ा थर्टी फोर, तो ऊपर सेवनटीन आ गया, नीचे इलेवन, और साइन ऐसे ही माइनस का रहेगा। अब क्या करेंगे कि ये जो आपका आंसर आया कोफिशिएंट ऑफ एक्स को वन बाई टू से मल्टीप्लाई करवाने के बाद, इसको हम इसके होल स्क्वायर को हम इक्वेशन के दोनों साइड पर ऐड करवा देंगे। ये आपकी इक्वेशन है अभी, इसके दोनों साइडों पर, ये वाली इक्वेशन के दोनों साइडों पर आप ये ऐड करवा देंगे माइनस सेवनटीन ओवर इलेवन का होल स्क्वायर। ये देखें, ये आपकी इक्वेशन है x square minus thirty four x over eleven, ये ऐसे ही लिखी यहाँ पे, और इसके साथ आपने ऐड करवा दिया ये माइनस सेवनटीन ओवर इलेवन का होल स्क्वायर। ये जो भी आपका आंसर निकला है यही इसका होल स्क्वायर। फिर राइट साइड वाली भी वैल्यू ऐसे ही लिखी माइनस थ्री ओवर इलेवन और ऐड करवा दिया इसका होल स्क्वायर, यानी ये माइनस सेवनटीन ओवर इलेवन का होल स्क्वायर। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करना है कि हमने इसको परफेक्ट स्क्वायर बना देना है लेफ्ट साइड वाले को, यानी x minus seventeen over eleven का होल स्क्वायर। ये मैंने पिछले क्वेश्चन में आपको करके बताया था कि ये इसका होल स्क्वायर बन जाता है। उसी तरह आप इसको खुद करके देखें तो ये आपका इसका x minus seventeen over eleven का होल स्क्वायर बन जाता है, यानी ये वाली टर्म और ये वाली टर्म इसमें लिखेंगे और दरमियान में इसका साइन लिखेंगे मिड टर्म का, ये वाला माइनस और ये होल स्क्वायर बन जाएगा। और जो राइट साइड पे वैल्यू आ रही है इसको सिंप्लीफाई कर देंगे, यानी माइनस थ्री ओवर इलेवन ऐसे ही आ जाएगा और प्लस के बाद ये माइनस सेवनटीन का स्क्वायर जो होगा वो होगा टू एटी नाइन, यानी सेवनटीन सेवनटीन ज़ा टू एटी नाइन और प्लस का स्क्वायर जब भी लेंगे, सॉरी माइनस का स्क्वायर जब भी लेंगे तो वो प्लस हो जाएगी।
अब अलेवन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, अलेवन अलेवन ज़ा वन ट्वेंटी वन। अब इनको ऐड करवाने के लिए ज़रूरी है कि दोनों के डिनोमिनेटर सेम हो, यानी इधर वन ट्वेंटी वन है और इधर अलेवन है, तो अलेवन को भी वन ट्वेंटी वन बना देते हैं। तो उसके लिए ज़रूरी है कि अलेवन अलेवन ज़ा वन ट्वेंटी वन होता है, तो अलेवन को अलेवन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यानी इधर थ्री बाई अलेवन वाली टर्म में इस अलेवन के साथ अलेवन मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ऊपर थ्री के साथ भी करवाएंगे अलेवन मल्टीप्लाई। तो ये नेक्स्ट स्टेप में ऐसे ही कर रही हूँ, राइट लेफ्ट साइड ऐसे ही नीचे उतार ली, तो राइट साइड पे माइनस थ्री ओवर अलेवन के साथ थ्री के साथ भी अलेवन मल्टीप्लाई और अलेवन के साथ भी अलेवन मल्टीप्लाई किया और plus two eighty nine over one twenty one ऐसे ही आ जाएगा। अब थ्री अलेवन ज़ा थर्टी थ्री और अलेवन अलेवन ज़ा वन ट्वेंटी वन और माइनस नीचे सात इधर ऐसे ही और plus two eighty nine over one twenty one ऐसे ही आ जाएगा। उसके बाद डिनोमिनेटर सेम हो गए तो अब हम इनको इकट्ठा प्लस कर सकते हैं। ये minus thirty three plus two eighty nine लिखा साथ साथ और इसको होल को डिवाइड करवा दिया। ये जो डिनोमिनेटर में वैल्यू दोनों की आ रही है उसको होल से डिवाइड करवा दिया वन ट्वेंटी वन से। अब ऊपर माइनस थर्टी थ्री है प्लस टू एटी नाइन है, इसको सॉल्व किया, सिंप्लीफाई किया, टू एटी नाइन में से थर्टी थ्री माइनस किया तो टू फिफ्टी सिक्स आंसर आ गया और नीचे वन ट्वेंटी वन ऐसे ही, और लेफ्ट साइड वाली वैल्यू ऐसे ही चलती आ रही है x minus seventeen over eleven का होल स्क्वायर। अब हमारा जो लास्ट स्टेप था, फोर्थ स्टेप, वो था कि हमने बोथ साइड्स पर स्क्वायर रूट ले लेना है। ये अब हम बोथ साइड पर स्क्वायर रूट लेने लगे। ये वाली क्वेश्चन गिवन है, यानी ये वाली क्वेश्चन आपके पास अभी तक आई है जो सॉल्व होकर, इसका आपने स्क्वायर रूट ले लेना है बोथ साइड से। X minus seventeen over eleven के होल स्क्वायर के ऊपर स्क्वायर रूट लिया ये, फिर राइट साइड पे is equal to two fifty six over one twenty one के ऊपर भी स्क्वायर रूट ले लिया। अब नेक्स्ट स्टेप में ये होगा कि ये जो स्क्वायर वाली वैल्यू है, ये स्क्वायर क्योंकि ये होल का स्क्वायर है तो ये होल का स्क्वायर और होल का अंडर रूट आपस में कैंसिल और आंसर आ जाएगा x minus seventeen over eleven इस साइड पे। और राइट साइड पे आपका टू फिफ्टी सिक्स का टू फिफ्टी सिक्स और वन ट्वेंटी वन के ऊपर अंडर रूट है, तो देखा आपने सिक्सटीन सिक्सटीन ज़ा टू फिफ्टी सिक्स होता है तो सिक्सटीन का स्क्वायर ले लिया इधर, और ये अलेवन अलेवन ज़ा वन ट्वेंटी वन होता है यानी अलेवन का स्क्वायर ले लिया। अब ये स्क्वायर और ये वाली स्क्वायर वाली वैल्यू इस अंडर रूट से बाहर आ जाएगी और आ जाएगा सिक्सटीन ओवर अलेवन, यानी वो कैंसिल हो जाएंगे स्क्वायर और स्क्वायर रूट, और बाहर बचेगा सिक्सटीन ओवर अलेवन। और जब अंडर रूट से बाहर निकालते हैं तो प्लस माइनस साइन लगाते हैं। अब क्या करेंगे, ये जो x के साथ टर्म आ रही है x minus seventeen over eleven, इसको राइट साइड पे ले जाएंगे, यानी x को अकेला करने के लिए, तो ये माइनस वाली टर्म उधर जाके प्लस हो जाएगी, यानी plus minus sixteen over eleven के साथ इधर आ जाएगी प्लस।
माइनस सेवनटीन ओवर इलेवन उधर जाके प्लस सेवनटीन ओवर इलेवन बन जाएगी। अब डिनोमिनेटर दोनों के सेम हैं तो इनको हम दो दफ़ा लिखेंगे। पहले तो पहले तो इनको दो दफ़ा लिखेंगे, एक दफ़ा इस प्लस साइन के साथ और एक दफ़ा इस माइनस साइन के साथ। ये ऐसे x is equal to sixteen over eleven plus seventeen over eleven, और एक दफ़ा लिखेंगे x is equal to minus sixteen over eleven plus seventeen over eleven, और इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे। डिनोमिनेटर सेम है तो सिक्सटीन प्लस सेवनटीन हो जाएगा और नीचे इलेवन आ जाएगा, और ये सिक्सटीन प्लस सेवनटीन होता है थर्टी थ्री, तो ये आ जाएगा थर्टी थ्री ओवर इलेवन, और इलेवन के टेबल में आता है थर्टी थ्री, तो eleven one are eleven and eleven three are thirty three, ये ऐसे यहाँ थ्री आ जाएगा। इस तरफ क्या होगा, माइनस सिक्सटीन प्लस सेवनटीन ऐसे ही आ जाएगा और नीचे डिनोमिनेटर सेम थे वो एक दफ़ा ऐसे इलेवन आ जाएगा। Minus sixteen plus seventeen one हो जाएगा और नीचे इलेवन आ जाएगा डिनोमिनेटर में, और ये कटिंग नहीं होती तो ये ऐसे ही रहेगा। अब आपकी एक्स की दो वैल्यूज आ गई हैं, एक आ गया आपके पास एक्स की वैल्यू थ्री आ गई है और एक आपकी एक्स की वैल्यू माइनस सॉरी एक आपकी एक्स की वैल्यू वन ओवर इलेवन आ गई। तो अब आपके दो वैल्यूज एक्स की हैं three and one by eleven, उसको आप सोल्यूशन सेट में लिख सकती हैं ऐसे वन बाई इलेवन, एक कर्ली ब्रैकेट के अंदर solution set is equal to curly bracket में लिखेंगे one by eleven and three, यही इसका आंसर है। ये हमारा यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व हो गया। पार्ट नंबर थ्री मैंने आपको सॉल्व कर दिया, पार्ट नंबर टू भी सॉल्व कर दिया। बाकी पार्ट्स आप लोग इसके खुद ट्राई करें, कोई प्रॉब्लम आए तो आप comment करें, इंशाअल्लाह ताला मैं आपको रिप्लाई करूँगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें, comment ज़रूर करें ताकि मुझे पता चलता रहे कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगी, और दोस्तों से भी लाजमी शेयर करें ताकि वो भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।